हेलो बच्चों, आज हम नाइन्थ मैथमेटिक्स की 2.5 एक्सरसाइज जो कि पहले से हम डिस्कस कर रहे थे, ये Algebric Identities थी, बीजगणितीय सर्वसम्मिकाएँ। हमने बहुत सारे फार्मूले बताए थे उसमें, k plus b whole square, a plus b, a plus b plus c whole square, a minus b whole square, बहुत सारे फार्मूले थे, वो हमने वीडियो बना रखा, बना दिया है और उसका लिंक मैं यहाँ डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, उसको देख लीजिएगा। आज हम उसके फोर क्वेश्चन डिस्कस कर लिए थे, आज हम उसके आगे हम्म देखिए, तो ये four x square plus nine y square plus sixteen z square plus twelve x y minus twenty four y z minus sixteen x z, ये किसी चीज का होल स्क्वायर का फैक्टराइज करिए, गुणनखंड के रूप में लिखिए, जिसका मतलब दो चीज का मल्टीप्लाई लिखा है। अगर ध्यान से देखें, ये किसी चीज का स्क्वायर है, ये किसी चीज का स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है, तीन चीज का स्क्वायर है। तो हमारे पास एक फार्मूला है a plus b plus c का whole square, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c बताया गया है। तो देखिए यार, सोचिएगा, आप कहेंगे साहब उसमें तो प्लस है, यहां तो माइनस घुसा हुआ है, बाद में बात करते हैं, पहले यहां देख लेते हैं। देखिए ये किस चीज का स्क्वायर है, ये टू एक्स का स्क्वायर है, इसमें कोई है जो निगेटिव है, कौन है मुझे नहीं मालूम। प्लस ये किसका स्क्वायर है, ये थ्री वाई का स्क्वायर है, प्लस ये फोर जेड का स्क्वायर है, प्लस टू एक्स वाई। देखो टू इंटू एक्स का मतलब ये टू एक्स, तो एक्स का मतलब हो गया टू एक्स और वाई का मतलब हो गया थ्री वाई। अगर इसका मल्टीप्लाई करोगे तो तीन दूनी छह दूनी बारह, ट्वेल्व आएगा। प्लस लगाता हूं यहां पे मैं, क्योंकि साइन प्लस का होता है। Two y z, two y का मतलब थ्री वाई, जरा समझिएगा, एक थोड़ी सी गलती यहां पर ना करिएगा, और z का मतलब फोर जेड, जरा सावधान। आप कहेंगे भाई ये माइनस गायब कर दिया है, अभी रुक जाइए, माइनस को गायब रहने दीजिए, फिर प्लस लिखिए two z x, two z का मतलब यहां पर फोर जेड और एक्स का मतलब यहां पर टू एक्स। जरा देखिए ध्यान से, कोई तो है जो निगेटिव है, ठीक है, यहां वाई जेड है, या तो वाई निगेटिव है यहां, या तो जेड निगेटिव, कोई एक निगेटिव है, तो दोनों माइनस में होते तो प्लस साइन होता। अगर वाई निगेटिव होता तो भाई ये वाला टर्म निगेटिव होता, तो ये तो क्लियर होगा कि वाई निगेटिव नहीं है, जेड हो सकता है। वहां पर आइए, यहां पर एक्स है और जेड है, यानी या तो एक्स निगेटिव है या तो जेड निगेटिव है। अगर एक्स माइनस में होता तो ये टर्म माइनस में होता, यानी कि यहां क्लियर हो गया कि जेड माइनस में है, ठीक, तो यहां भी माइनस फोर जेड का स्क्वायर लिखेंगे। तो ए हो गया आपका टू एक्स, बी हो गया आपका थ्री वाई और सी हो गया आपका माइनस फोर जेड। तो ये a plus b plus c का होल स्क्वायर है, यानी two x plus three y minus four z का होल स्क्वायर। अगर इसको खोलेंगे तो सेम थिंग will come, यही चीज आएगी। अब चूंकि होल स्क्वायर है तो इसको दो बार लिख दीजिएगा, एक बार two x plus three y minus four z एक ब्रैकेट में, और एक बार two x plus three y minus four z दोबारा वही चीज। तो ये आपका फैक्टर हो गया। ये सर्च करना पड़ेगा कि किस चीज का स्क्वायर है और कौन चीज निगेटिव लिखी है, ठीक है। अब जरा सेकेंड पार्ट देखिए इसका, पहले एक बार ध्यान से अपने आप लगाइए, फिर दिक्कत होगी तब तो चीटिंग करोगे करोगे इसमें। सेकेंड पार्ट अपने आप करिए इसका। सेकेंड पार्ट इसका कह रहा है two x square, two x square plus y square plus y square plus eight z square minus two under root two x y plus four under root two y z minus eight x z. जरा समझिएगा, हम्म, सावधान। ये किसका स्क्वायर लिखा है? तो आप कहेंगे ये रूट टू एक्स का स्क्वायर है, प्लस ये तो अकेला y का स्क्वायर है, ये किसका है? रूट एट जेड। देखो रूट एट की वैल्यू टू रूट टू होती है, तो ये two under root two z का स्क्वायर है। एक चीज सावधानी से देखिएगा, यहां माइनस है तो इसमें कोई एक है जो माइनस में है। देखिए अगर y माइनस होता तो ये निगेटिव आता, तो y तो माइनस नहीं है। Z माइनस होता तो ये निगेटिव आता, तो z भी माइनस नहीं है। दोनों माइनस होते तो प्लस हो सकता था। हाँ, अगर यहां x है और यहां भी x है, यहां x है यहां भी x है और दोनों निगेटिव है, तो यानी x का टर्म निगेटिव आएगा। समझाई बात नहीं है? अगर y निगेटिव होता तो ये निगेटिव हो जाता यहां, और y भी निगेटिव होता, x भी निगेटिव होता, तो दोनों का मल्टीप्लाई फिर पॉजिटिव होता, यानी x ही निगेटिव है। तो plus two a b, two a का मतलब माइनस का रूट टू एक्स, बी का मतलब y, plus two b c, two b का मतलब y और c का मतलब two under root two z, और plus two c a, two c का मतलब टू रूट टू जेड और ए का मतलब माइनस का रूट टू एक्स। अगर ध्यान से देखें आप तो a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a, ये a plus b plus c का होल स्क्वायर है। ए का मतलब रूट टू एक्स, plus y plus two under root two z का होल स्क्वायर। अब चूंकि आपसे कहा गया फैक्टर करके लिखिए तो इसको दो बार लिख दीजिए, एक ब्रैकेट में root two x plus y plus two under root two z और दूसरे ब्रैकेट में दोबारा आप यही लिखेंगे root two x plus y plus two under root two z. इस प्रकार से इसको आप लिखेंगे, ठीक है। ये आपका फिफ्थ का सेकेंड क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स क्वेश्चन देखिए, इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। हमने इस एक्सरसाइज को जानबूझ करके तीन वीडियोस में ब्रेक किया है, चार चार क्वेश्चन, क्योंकि आप नाइन्थ में हैं और नाइन्थ का मतलब स्टार्टिंग ऑफ द क्लास, तो इसलिए बहुत ज़्यादा बर्डन ना पड़े। वैसे भी आप लोग बहुत मेहनती होते हैं, अब जानते ही हो आप लोग। इसके बाद इसका थर्ड क्वेश्चन देखिए, सॉरी सिक्स क्वेश्चन देखिए। सिक्स में कह रहा है कुछ क्यूब्स लिखे हैं, इनका आपको स्क्वायरिंग करना है, निम्न घनों को प्रसारित रूप में लिखिए, ठीक है। पहला पार्ट देखिए क्या कह रहा है, टू एक्स प्लस वन का होल क्यूब। तो पहले तो आपको फार्मूला लिखना पड़ेगा। क्या फार्मूला होता है, आप लिखेंगे वी नो दैट, यानी हम जानते हैं कि a प्लस बी का होल क्यूब होता है ए क्यूब, ये हम जानते हैं लिखा हुआ है। ज्यादा हिंदी वाले चिंता ना करें, थोड़ी बहुत अंग्रेजी सीख लें, कि वैसे तो आप इंग्लिश में हाय हेलो करते हैं तो थोड़ा बहुत अंग्रेजी हाय हेलो वाली ये है। A cube plus B cube plus three A B in bracket A plus B, ये इन ब्रैकेट जो लिखा जाता है इसका मतलब इसके बाद ये ब्रैकेट खुलेगा, अभी नहीं खोलेंगे क्योंकि इससे प्लस माइनस की गलतियां नहीं होती, इसलिए लिखा जाता है। इसलिए सो आपको निकालना है टू एक्स प्लस वन का होल क्यूब। तो आप अगर इससे कंपेयर करेंगे तो ए की जगह टू एक्स आ रहा है, बी की जगह वन आ रहा है, तो ए को टू एक्स कर दो, बी को वन कर दो, क्या बन जाएगा ये, ये बन जाएगा टू एक्स का क्यूब प्लस वन का cube plus three into two x into one in bracket two x plus one. अब ब्रैकेट को खोलना पड़ेगा, ये किसका है होल क्यूब आएगा, एट एक्स क्यूब आएगा, वन का क्यूब वन होता है, तीन दूनी छह, सिक्स एक्स आएगा और ब्रैकेट में टू एक्स प्लस वन। अब ब्रैकेट को खोलिए आप, तो ये आएगा eight x cube plus one plus, जब ब्रैकेट खोलेंगे सिक्स टू जा twelve, twelve x square plus का सिक्स एक्स, ये मल्टीप्लाई आना चाहिए, दिस इज अलजेब्रा वर्क। तो ये आपका पहला पार्ट हो गया। दूसरा आपसे कहा गया, सेकेंड पार्ट में कहा गया है कि आप two x two A minus three B का क्यूब करिए।
सेकेंड पार्ट आपसे बोल रहा है two a minus three b का क्यूब करिए, यानी आपको फार्मूला लगाना पड़ेगा ए माइनस बी का होल क्यूब। तो फार्मूला चूंकि आधा इसी में हम अप्लाई करेंगे। देखिए ए माइनस बी के होल क्यूब में क्या बताया गया था, ए माइनस बी के क्यूब में a cube minus b cube minus three a b in bracket a minus b. ये ध्यान रखिएगा, ये माइनस हमने यहां यूज कर लिया है, इसलिए वैल्यू रखते वक्त आप निगेटिव साइन ये नहीं रखेंगे कि आपको कहीं थ्री बी लिखना है और आप उसकी जगह माइनस थ्री बी कर दीजिए, क्योंकि वो मैं फार्मूले में यूज कर चुका हूं। तो यहां लिखिए two a minus three b का होल क्यूब क्या आएगा, ए क्यूब। ए की जगह यहां क्या लिखा है, टू ए लिखा है, बी की जगह क्या लिखा है, थ्री बी, तो क्या आएगा, टू ए का क्यूब माइनस बी की जगह थ्री बी करेंगे, इस माइनस को नहीं छेड़ेंगे क्योंकि ऑलरेडी आपने वहां यूज कर लिया है। तो ये क्या आएगा, थ्री बी का cube minus three into a बोले तो टू ए, बी बोले तो three b in bracket two a minus three b. ये तो होल क्यूब खुल गया। अब सिंपल कैलकुलेशन है, क्यूब करेंगे दो दूनी चार दूनी आठ, ये होगा एट ए क्यूब माइनस सत्ताईस बी क्यूब माइनस तीन दूनी छह त्रिक अट्ठारह, अट्ठारह a b in bracket two a minus three b. अब ब्रैकेट खुलेगा तो देखिए एट ए क्यूब आएगा माइनस ट्वेंटी सेवन बी क्यूब आएगा। जब इसको खोलेंगे तो माइनस अंदर जाएगा, माइनस अंदर गया, एटीन का मल्टीप्लाई टू से हुआ तो एटीन टू जा थर्टी सिक्स, ए का मल्टीप्लाई ए से करोगे तो ये आएगा ए स्क्वायर बी, और ये माइनस माइनस प्लस हो गया, ये माइनस गया अठारह चौवन, और ए है नहीं यहां पर, ये ए बी स्क्वायर हो जाएगा, बी का बी से मल्टीप्लाई होगा तो बी स्क्वायर हो जाएगा। तो this is a minus b whole cube, second question. Third question देखिए क्या है, थर्ड क्वेश्चन सेम है, थोड़ी सी वैल्यू लिखनी है। Third part, not third question, third part कह रहा है थ्री एक्स प्लस वन का whole three x by two, third part three x by two plus one का whole cube, a plus b whole cube, फिर प्लस लगा दीजिए, ये a plus b whole cube का फार्मूला है। तो आप कंपेयर करेंगे तो ए की जगह क्या आएगा, थ्री एक्स बाई टू आएगा, बी की जगह क्या आएगा, वन आएगा। सो इसलिए ये लिख-, लिखा जाता है three x by two plus one का whole cube is equal to, A को रख दीजिए थ्री एक्स बाई टू और बी को रख दीजिए वन, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा थ्री एक्स बाई टू का होल क्यूब प्लस बी बन जाएगा वन का whole cube plus three into a बन जाएगा three x by two, b बन जाएगा one in bracket three x by two plus one. अब ब्रैकेट खोल दीजिए तो कितना आएगा, सत्ताईस एक्स क्यूब बाई एट plus one plus three three जा nine, nine x by two in bracket three x by two plus one. अब ये ब्रैकेट खुलेगा, ये हम बहुत से एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं क्योंकि ये सिंपल मल्टीप्लाई है, ये आप जानते हैं। सत्ताईस x cube by eight plus one, ये जब प्लस अंदर जाएगा तो आएगा सत्ताईस एक्स स्क्वायर बाई फोर और plus nine x by two. तो ये आपका थर्ड पार्ट हो गया। फोर्थ अपने आप करिए, फोर्थ हम नहीं बता रहे। अब देखिए seventh question, fourth is the same, A minus B whole cube का फॉर्मूला है। अब आप कहेंगे अच्छा भाई टफ वाला छोड़ दिया, और टफ नहीं है, अब वैल्यू तो टू है और अपान में टू है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं आनी चाहिए। देखिए सेवेंथ का फर्स्ट पार्ट क्या कह रहा है, जरा सावधान होके करिएगा इसको। ये कह रहे हैं 99 का होल क्यूब है और इसकी वैल्यू निकालनी है, और ये कह रहे हैं कि use evaluate the following using suitable identities. अब आप कहेंगे सिंपल सी बात है भाई, 99 इंटू 99 इंटू 99 तीन बार मल्टीप्लाई कर देंगे, ये भी उनको भी मालूम है कि आप मल्टीप्लाई कर दोगे, लेकिन ऐसा नहीं करना है। तो 99 के ऐसे दो टुकड़े करिए जिनकी वैल्यू निकालनी थोड़ा आपके लिए आसान हो। तो 99 को आप कहेंगे हम 98 प्लस 1 लिखेंगे, दिक्कत आएगी भाई, 98 भी आपको दिक्कत करेगा, तो इसको लिखेंगे 100 माइनस 1 का होल क्यूब। फायदा ये होगा कि 100 जहां भी पावर में जाएगा वो आपको डिस्टर्ब नहीं करेगा, क्योंकि 100 की पावर 2 करोगे तो चार जीरो हो जाएंगे और 1 तो ऐसे भी दिक्कत नहीं करता है। तो a minus B whole cube लगा दीजिए, क्या आएगा, ए क्यूब, फॉर्मूला ले लिख रहे हैं, minus B cube minus three into A into B in bracket A minus B, ये तो आएगा। इसमें का मतलब छह जीरो आएंगे, एक दो तीन चार पांच छह, क्यूब है ना, वन का क्यूब वन माइनस ये थ्री हंड्रेड आएगा इन ब्रैकेट हंड्रेड माइनस वन। हम इसको 99 अभी भी नहीं लिखेंगे क्योंकि 99 का मतलब ही होता है फिर लफड़ा वही आएगा। ब्रैकेट खोलेंगे सिंपली, तो एक दो तीन चार पाँच छः माइनस वन माइनस थ्री, ये चार जीरो आएंगे, एक दो तीन चार माइनस माइनस प्लस का थ्री हंड्रेड। देखो ये प्लस का है और ये प्लस का है, दोनों प्लस हो जाएंगे तो कितना आएगा, दो तीन, एक दो तीन, तीन तो यहां आएंगे और तीन जीरो इधर आएंगे, और माइनस ये थ्री थाउजेंड चार जीरो है तो आएगा तीन एक दो तीन वन, ये आएगा। इन दोनों को माइनस कर दो तो कैसे करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः में आप लिखेंगे वन एक दो तीन थ्री, माइनस करोगे ये कितना आएगा नाइन, यहाँ पे नाइन, यहाँ पे टू, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे नाइन, दस में तीन गया सात, यहाँ पे आएगा नाइन। तो ये वैल्यू आएगी nine seven zero two nine nine. एक बार कैलकुलेशन चेक कर लीजिएगा, कभी कभी कैलकुलेशन करने में दिक्कत हो जाती है। ये पहला पार्ट हो गया, ठीक है, टफ नहीं है, ऐसा ब्रेक करना आपको आता भी है। सेकेंड पार्ट देखिए क्या पूछ रहा है आपसे। सेकेंड पार्ट कह रहा है कि आप 102 का क्यूब करिए, तो 102 को दो टुकड़े क्या करेंगे, 100 प्लस टू। फायदा क्या होगा कि 100 का पावर करने में वो आपको डिस्टर्ब नहीं करेगा, और 2 बेचारा बड़ा ही सस्ता मद्दा छोटा सा प्राणी है, वो उसको कोई भी पावर करो तो दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौसठ, बेचारा बहुत दूरी तक आपको दिक्कत नहीं करता है। तो A plus B whole cube क्या आएगा, A cube plus B cube plus three into A into B in bracket A plus B. कितने जीरो आएंगे, छः, एक दो तीन चार पाँच छः, <coughs> ये एट आएगा, ये तीन दूनी छः, छः सौ आएगा, ये हंड्रेड प्लस टू, इसको वन हंड्रेड टू ना करिएगा फिर मल्टीप्लाई में दिक्कत करेगा। ब्रैकेट खोल दीजिएगा, एक दो तीन चार पाँच छः प्लस एट प्लस सिक्स, एक दो तीन चार, ये छः सौ और सौ और प्लस बारह सौ। अब इसको जोड़ना आपको आता होगा, दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यूनिट प्लेस पे यूनिट लिखते हैं, ठीक है, ऐसा मत करिएगा एट यहां लिख दीजिएगा, तो ये आएगा आपका एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें सिंगल एट है तो इकाई के नीचे आएगा ये, इसमें तीन चार जीरो इधर है तो एक दो तीन चार उसके नीचे छः, यहाँ पर दो जीरो है तो दो जीरो और ये बारह, ऐसे लिखा जाता है। इधर से लिखना शुरू करते हैं, ठीक है। ये जीरो में एट गया, एट प्लस होगा, ये जीरो आएगा, ये टू आएगा, ये वन आएगा, ये सिक्स आएगा, ये टेन आएगा। तो ये वैल्यू क्या आएगी, ten sixty one two zero eight. इसके बाद थर्ड पार्ट देखिए इसका क्या होगा। कैलकुलेशन अपने आप करिएगा, आप यहाँ पे जीरो ना गिनना शुरू कर देना, और थोड़ा एक बार चेक भी कर लीजिएगा। और जो इनटू का पॉइंट लगा रहे हैं वो आपका दशमलव नहीं है, डेसिमल नहीं है। इसके बाद इसका थर्ड पार्ट कह रहा है कि 998 टू पावर थ्री करिए। अब इसको क्या करेंगे, 1000 माइनस वन टू पावर थ्री करेंगे, सॉरी टू करेंगे, इजी पड़ जाएगा। A minus B whole cube, A आपका 1000 है, बी आपका टू है, खोल दीजिए, क्या आएगा, ए क्यूब 1000 का cube minus B cube minus three into, ये इंटू है, ये मल्टीप्लाई का साइन है, ये ध्यान रखिएगा। 1000 इंटू टू ए, माइनस बी, इसमें कितने जीरो आएंगे? देखो थाउजेंड को तीन बार मल्टीप्लाई करोगे, तीन तीन छः तीन नौ, नाइन जीरो आएंगे। तो one one two three four five six seven eight nine minus ये एट होगा, माइनस तीन दूनी छः, छः हजार यहाँ आएगा, ब्रैकेट में एक हजार माइनस टू। अब ब्रैकेट खोलिए, इसको माइनस मत कर दीजिएगा, अदरवाइज नाइन नाइनटी एट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और आप कहेंगे माइनस कर ही दिया तो, तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि फार्मूला आप यहाँ अप्लाई कर चुके हैं, यहाँ थोड़ी बहुत छेड़खानी से कर सकते हैं आप। तो ये आएगा वन एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ माइनस एट माइनस ये जाएगा सिक्स और छः जीरो, एक दो तीन चार पाँच छः प्लस छः दून बारह और तीन जीरो। अब इसको आप, ये प्लस का है और ये प्लस का है, जोड़ दीजिए। देखिए कैसे जोड़ेंगे, एक जीरो ये, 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 तो तीन तो जीरो ये हो गए, ठीक। इस जीरो के नीचे आएगा ये टू, तो ये टू हो जाएगा। इस जीरो के नीचे आएगा ये वन, तो ये वन हो जाएगा। एक दो तीन चार पांच प्लेस हो गए, एक दो तीन चार पांच और एक दो तीन चार, एक दो तीन चार और वन, ये हो गया। माइनस का इसमें इस के नीचे एट आएगा, जीरो है ये, ध्यान रखिएगा, एट आएगा और एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच और छः, ये आ गया। अब इसको माइनस करो, बहुत छोटी वैल्यू दिख रही होगी आपको, ठीक है। अगले स्टेप में मैं कर रहा हूं, इसको इसके नीचे करता हूं, एट को इसके नीचे करता हूं और एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच और छः, ये अगले स्टेप में होगा, ये कट गया यहां से। अब माइनस कर दो, यहां से कैरी ले जाओगे, यहां से ले जाओगे ना, यहां दस बचेगा, दस में आठ गया दो, यहां बचेगा नौ, ये नौ बचेगा, यहां नौ, नौ बचेगा, यहां वन बचेगा, यहां वन बचेगा, यहां जीरो बचेगा, यहां से कैरी जाएगा, यहां दस, दस में छह गया चार, यहां नाइन बचेगा, यहां नाइन बचेगा, nine nine four zero one one nine nine two, तो ये आपका ये हो गया। अब आते हैं एट्थ क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन में भी फैक्टराइज करना है। ये प्लस बी का होल क्यूब, कुछ किसी चीज़ का क्यूब लिखा हुआ है, पीछे पढ़ चुके हैं आप। अब थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा इसमें। देखिए एट्थ का फर्स्ट पार्ट, कितने पार्ट हैं इसके? चार पार्ट, पांच पार्ट हैं। देखिए एट्थ का फर्स्ट पार्ट कहता है eight A cube plus B cube plus twelve A square B plus six A B square. Actually में जो हम ए प्लस बी का होल क्यूब लिखते हैं ना, A cube plus B cube plus three A B in bracket A plus B, तो वो हम अपनी सहूलियत के लिए लिखते हैं, क्योंकि वो ब्रैकेट खोलने में साइन मिस्टेक ना हो, पावर मिस्टेक ना हो, इसलिए करते हैं। अदरवाइज वो ब्रैकेट खोल के जब लिखेंगे A cube plus B cube plus three A B square plus three A square B, formula वो होता है, तो वही फार्मूला ये दिया है। लेकिन आप इसको फॉर्मेट उसी बनाइए। ये किस चीज का क्यूब लिखा है? आप कहेंगे टू ए का क्यूब लिखा है, प्लस ये बी का क्यूब लिखा है प्लस थ्री ए बी। देखो थ्री बाहर होना चाहिए, ए का मतलब टू ए बाहर होना चाहिए, बी का मतलब बी बाहर होना चाहिए। ये क्या है, ये सिक्स ए बी है। एक तरीके से आपने जो बचे हुए स्टेप्स हैं उसमें से सिक्स ए बी कॉमन ले लिया। अब सिक्स ए बी कॉमन लिया तो यहां बचेगा टू, यहां बचेगा ए, और प्लस यहां से सिक्स आपने कॉमन लिया, ए ले लिया, यहां बी बचेगा। अब कंपेयर करो, ये ए, यहां भी ए, ये बी, यहां भी B, A cube plus B cube plus three A B. तो ये किस चीज का क्यूब लिखा है, ये टू ए प्लस बी का होल क्यूब लिखा है। और इसको लिखने का तरीका है, क्योंकि फैक्टराइज करना है, इसको तीन बार लिख दो, तो तीन बार लिख दीजिएगा, होल क्यूब हो गया इसका, ठीक है। ये पहला पार्ट है। अब मान लिया इसमें अगर माइनस कहीं होता तो हम क्या करते, सेकेंड पार्ट देखिए इसका। सेकेंड पार्ट कह रहा है, इसका second part eight A cube minus B cube minus twelve A square B और plus six A B square. कुछ हद तक वैल्यूज वही हैं, केवल थोड़ा सा प्लस माइनस की गलती हो गई, चेंज हो गया, गलती ना कहिए। ये किसका क्यूब है, टू ए का क्यूब और माइनस ये बी का क्यूब, माइनस देखिए A cube minus B cube, तो कॉमन माइनस थ्री बी होगा, तो थ्री इंटू ए बोले तो टू ए, बी बोले तो बी कॉमन लिया। आप समझिएगा, पहले आपने माइनस कॉमन ले लिया है तो कितना लिया, सिक्स ए बी, तो टू ए होगा, यहां साइन प्लस का है, कॉमन ले चुके हैं माइनस, तो बचेगा माइनस, यहां बचेगा B, A cube plus B minus B cube minus three A B in bracket A minus B. ये क्या लिखा है, ये टू ए माइनस बी का होल क्यूब लिखा है, और इसको कितनी बार लिखा जाएगा, इसको तीन बार लिखा जाएगा क्योंकि होल क्यूब है। अब तीन बार लिखने का मतलब होता है आपने उसको मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में लिख दिया है, यानी कि उसको फैक्टराइज कर दिया है। तो ये हो गया आपका। अब जरा इसका थर्ड पार्ट देखिए, ये थोड़ा टेक्निकल है तो कोशिश करेंगे चारों पार्ट पांचों पार्ट बता दें। थर्ड पार्ट क्या कह रहा है, लिखा है ट्वेंटी सेवन माइनस एक सौ पच्चीस A cube minus one thirty five A और plus two twenty five A square. पहले ये किसका क्यूब लिखा है, आप कहेंगे थ्री का क्यूब लिखा हुआ है, माइनस ये फाइव ए का क्यूब लिखा हुआ है। तो थोड़ी सी चीज तो पहचान में आ गई कि A cube minus B cube, A यहां पर थ्री है और बी यहां पर फाइव ए है, तो माइनस थ्री ए भी होना चाहिए। थ्री इंटू ए बोले तो थ्री, बी बोले तो फाइव ए, यानी आपने यहां पर तीन तरह को नौ से पैंतालीस, आपने पैंतालीस कॉमन ले लिया है, तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, तीन बचेगा।
भाई 45 कॉमन लीजिए इससे, तो 45 त्रिका 135 होता है। अब यहाँ आपने माइनस कॉमन लिया, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस बचेगा, यहाँ क्या बचेगा फाइव ए, तो फाइव ए बचेगा। आपने 45 कॉमन लिया है, तीन त्रिकोण पैंतालीस, अगर 45 का 5 से मल्टीप्लाई करें तो पचम पच्चीस, पाँच बीस दो बाईस, यही तो लिखा हुआ है। तो ये किस चीज का होल क्यूब है, ये a माइनस बी का होल क्यूब है। A यहाँ पर क्या है थ्री, b यहाँ पर क्या है फाइव ए, तो ये थ्री माइनस फाइव ए का होल क्यूब लिखा। वैसे सर्च करना है आपको, फॉर्मूला आपको दिया गया है, थोड़ा सा सर्चिंग करनी है आपको। फोर्थ पार्ट अपने आप करिए, फिफ्थ पार्ट में कुछ अपान अपान का लफड़ा है इसलिए उसको हम बता रहे हैं। देखिए फिफ्थ पार्ट देखिएगा, फोर्थ अपने आप करिए। लिखा है twenty seven p cube minus one upon two hundred sixteen minus nine p square by two और plus one upon four p. देखिए ये तो दिख रहा है आपको, ये थ्री पी का होल क्यूब लिखा हुआ है, ये वन अपान सिक्स का होल क्यूब लिखा है, तो ये तो पहचान में आ गया a cube minus b cube. A आपका थ्री पी है और बी आपका वन बाई सिक्स है। <clears throat> यहां क्या लिखेंगे, माइनस का थ्री इंटू ए बोले तो थ्री पी, बी बोले तो वन बाई सिक्स। अब देखो कॉमन क्या लिया आपने, जरा इसको कैलकुलेट करिए, थ्री थ्री जा नाइन, यानी आपने three into three p into one by six लिया, यानी तीन दूनी छह, यानी तीन बटे दो पी कॉमन ले लिया। जब three upon two p common ले लोगे तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ थ्री पी बचेगा, पहली चीज माइनस हो गया, और यहां पर माइनस का वन बाई सिक्स बचेगा। अब देखिए आप इसको अगर ध्यान से देखें, ये आपका है a cube minus b cube, ये समझ में आया कहां से वन बाई सिक्स बचा? देखो ध्यान से, यहां पर वन बाई फोर पी था, राइट। जब कोई चीज कॉमन ली जाती है, कॉमन का मतलब डिवाइड करना, तो आपने क्या कॉमन लिया है, इसको देखिए three into three p by six, यानी कि आपने थ्री पी बाई टू कॉमन लिया है। तो एक तरीके से आपने इसको थ्री पी बाई टू से भाग कर दिया है, डिवाइड कर दिया है, यही मतलब हुआ ना। और इसको जब करेंगे तो ये पी बाई फोर लिखा, ए इंटू हो जाएगा टू बाई थ्री पी हो जाएगा, तो पी पी कट गया, टू टू जा फोर, ये वन बाई सिक्स आ रहा नहीं आ रहा। और वैसे भी यहाँ बी आना चाहिए वन बाई सिक्स, लेकिन बी आना चाहिए का मतलब ये नहीं कि आप वन बाई सिक्स अपने आप लिख दोगे, आप सर्च करोगे कि वन बाई सिक्स आ रहा है नहीं आ रहा है। ए यहां पर क्या है, ये आएगा three p minus one by six का होल क्यूब, इसको तीन बार लिख दो, three p minus one by six एक ब्रैकेट में, three p minus one by six दूसरे ब्रैकेट में, और three p minus one by six तीसरे ब्रैकेट में। इस प्रकार से इसको लगाएंगे। ये हुए in the next video. Okay, thank you.